नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस चैनल में हार्दिक स्वागत है। अति महत्वपूर्ण नोट्स श्रृंखला के अंतर्गत कक्षा 11 हिंदी साहित्य अंतरा भाग एक से पाठ हैं। आज का पाठ है टार्च बेचने वाला हरिशंकर परसाई। आइए कवि परिचय देखते हैं। हरिशंकर परसाई का जन्म जो है उन्नीस सौ बाईस में जमानी गांव होशंगाबाद मध्य प्रदेश में हुआ था। परसाई जी ने व्यंग्य विधा को साहित्यिक प्रतिष्ठा प्रदान की थी। आपकी प्रमुख रचनाएं देखते हैं तो हंसते हैं रोते हैं जैसे उनके दिन फिरे, ये आपके कहानी संग्रह हैं। रानी नागफनी की कहानी, तट की खोज आपके प्रसिद्ध उपन्यास हैं। तब की बात और थी, भूत के पांव पीछे, बेईमानी की परत, पगडंडियों का जमाना, सदाचार का तावीज, शिकायत मुझे भी है और अंत में ये आपके प्रसिद्ध निबंध संग्रह हैं। वैष्णव की फिसलन, तिरछी रेखाएं, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, विकलांग श्रद्धा का दौर, ये आपके व्यंग्य लेख संग्रह हैं। समग्र साहित्य जो है परसाई रचनावली के रूप में छह भागों में प्रकाशित हैं। दोनों दोस्तों के सामने आसमान को छूता हुआ कौन सा सवाल खड़ा था? तो पैसा कैसे पैदा करें। पहला मित्र किस कंपनी की टॉर्च बेचता था? तो सूरज छाप। टॉर्च बेचने वाले शीर्षक रचना में किसे सनातन कंपनी की टॉर्च कहा गया है? तो अध्यात्म को। जहां अंधकार है वहीं प्रकाश है, पाठ के अनुसार कथन भव्य पुरुष का है। सूरज छाप टॉर्च बेचने वाला अपने दोस्त से कितने समय बाद मिलता है? तो पाँच वर्ष बाद।